नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Reliance Capital Company के Quarter 2 के नतीजों के बारे में तो इस वीडियो को अंते तक जरूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें वेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे मैं हूं मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर और 7 नवंबर 2020 के दिन ये न्यूज पॉब्लिस की गई है इस न्यूज के अनुसार रिलाइंस कैपिटल क्वाटर टू नेट लॉस विडिन मल्टी फोल्ड टू दे रेट आफ 2577 करोड यानि कि आप देख सकते हैं रिलाइंस कैपिटल जो कंपनी है उसके क्वाटर टू के नतीजों में कंपनी को भारी भार कम लॉस उठाना पड़ा है आप देख सकते हैं लगबग 2577 करोड का या पर कंपनी को लॉस हुआ है थोड़ा से नीचे अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर कंपनी के का जो करेंट प्राइस चल रहा है आप देख सकते हैं लगबग 8.65 के करीब चल रहा है और पिछले सेशन में इस शेर के प्राइस में लगबग 10 पैसे की बढ़ोतरी यानि की 1.17 परसेंट की बढ़ोतरी हुई थी अगर थोड़ा से नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको जो रिजल्ट है उसकी यहाँ पर प्रॉपर अपडेट मिलेगी देखिए आपको यहाँ पर बहुती इंट्रेस्टेंग है धियान से सुनना एकदम Reliance Capital on Friday reported multi-fold wedding of its consolidated net loss at the rate of 2577 crore in the second quarter ended September of this financial year The Company had posted a net loss of rate of 96 crore in the quarter ended September year ago तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पिछली साल की इसी अवधी के quarter की बात करें तो यहाँ पर कमपनी को केबल और केबल 96 crore का लास हुआ था लेकिन इस बार अगर बात करें तो यह लास बढ़कर इतना जादा हो गया है कि percentage में निकालना मुस्किल हो गया है आप देखेंगे यहाँ पर लगबग कमपनी को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है और मुझे लगता है कमपनी को लगबग 25% का लॉस हुआ है बहुत ज़्यादा लॉस आप देख सकते हैं आपर जो अने लंबानी की कमपनी और अने लंबानी की ऊबर तो जो है बादल चाये हुए है यहाँ पर मुसीबत के तो इसलिए इस कमपनी को देखें इसका असर आपको उनकी सारी कमपनी को पर देखने को मिला है देखिए अगर आपके पास इसका share है तो मुझे लगता है कि आपको निकाल देना चाहिए क्योंकि ये share are reliance communication की तरह ही नीचे trade करता हुआ नजर आएगा आपको लगबग एक रुपए के भी नीचे trade करता हुआ नजर आए तो कुछ बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि देखिए कंपनी में कुछ बचा नहीं है उपर उपर कंपनी देख रही है और नीचे बीच में सब खोकला हो चला है चलिए सब हालत हो गई है तो आप देख सकते हैं जून क्वार्टर में कंपनी को जो लॉस हुआ था वो 1095 करोड का हुआ था और यहां पर उससे भी ज्यादा लॉस है देखिए हर साल इनका लोगों का प्रॉफिट बढ़ता है कि चलिए इस बार 10 करोड का प्रॉफिट अब 50 करोड का अब 100 करोड का इनका जो है लॉस बढ़ रहा है पहले 96 का था उस पाइनसी एलियर में और यहां पर आप देखेंगे तो यह बढ़कर लगवा एक हचार पंचानबे हुआ जून वाले क्वार्टर में और अभी कर लगवग 2577 करोड के करीब हो गया अगर हम नीचे बात करें तो टोटल कंसोर्डिटे इंकम फैल टू रेट ऑफ 4929 करोड इन जुलाई सेप्टेंबर पीरियड 202021 फ्रॉम दे रेट ऑफ 5064 करोड इन दा इयर एगो क्वार्टर तो आप देख सकते हैं पिछले साल के इसी क करीब हो गई है तो दिखिए आपके पास बहुत सारे शेयर आपके पास तो अगर आप चाहें तो अपना पैसा आप उसमें लगा सकते हैं मुझे लगता है कि इस टॉक सही नहीं है अब देखिए आपकी आपकी मर्जी होती है जो निबेशक होता है वो किस मैंटलिटी के सा किस mindset के साथ trade करता है या investment करता है वो उसकी अपनी परिस्तिती होती है तो आपको decision लेने का पूरा अधिकार है और अगर आपने इसमें पैसा लगाया होगा लेकिन मैं suggestion नहीं करता जो भी companies हैं जो खोकली हो चली है या फिर जिनके पास कुछ बचा ही नहीं है उपर उपर धां दिशेयर 8 रुपए पर trade कर रहा है 8.65 पर अब मान लीजिए कि कल के दिन खराब news आई और यह 7 रुपए पर पहुँच गया है और 6 रुपए पर तो आप देख सकते हैं इसके लिए तो 8 का साथ ही हुआ है लेकिन आपके जो पैसे जाएंगे वो लाकों में जाएंगे आज suggestion यही रहेगा देखिए अगर आपको थोड़ा सा भी उपर price मिलता है तो आपको इस share में से निकलने में ही वालाई है क्योंकि दिनों दिन इसका price जो है घटता जा रहा है और जैसे ही अच्छी कपने आति हैं आप फिर से करीदेना इस share को क्या दिक्कत क्या है अगर माली ज के इस company के जो assets से उनको बेच बाच के अपना जो है उदार चुका रहा है यस वैंक भी तो काफी जारी मुसीबत यहां पर जो है कम होने का नाम ही नहीं ले रही है अने लंबानी के लिए तो देखिए आपको समल का trade करना है और I think आपको जो वीडियो है और जो information है काफी ज लाल इतना ही धन्वाद